हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है dna structure and its form. DNA की बात करें तो ये होता है डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड। ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स होते हैं, ये न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बने होते हैं। एक न्यूक्लियोटाइड्स के अंदर तीन कंपोनेंट्स होते हैं, nitrogen base, pentose sugar and phosphoric acid. Nitrogen base purine and pyrimidine होते हैं। प्यूरिन होती है वो डबल रिंग स्ट्रक्चर होती है और पिरिमिडिन होती है वो सिंगल रिंग स्ट्रक्चर होती है। प्यूरिन के अंदर एडेनिन गुआनिन आते हैं और पिरिमिडिन के अंदर साइटोसिन, थाइमिन एंड यूरेसिल आते हैं। प्यूरिन का नोमेनक्लेचर एंटी क्लॉकवाइज होता है और पिरिमिडिन का नोमेनक्लेचर क्लॉकवाइज होता है। और, और एडेनिन की बात करें तो इसका नाम होता है सिक्स एमिनो प्यूरिन। इसमें छः नंबर कार्बन पर एमिनो ग्रुप प्रेजेंट होता है। Guanine two amino six oxopurine, cytosine two oxo four amino pyrimidine, thymine five methyl two four dioxopyrimidine and uracil two four dioxopyrimidine. अब पेंटोज शुगर की बात करें तो ये डीऑक्सीराइबोज शुगर होती है। आरएनए और डीएनए में डिफरेंस ये होता है कि डीएनए में दो नंबर का शुगर के दो नंबर कार्बन पर ऑक्सीजन ग्रुप एब्सेंट होता है और आरएनए में दो नंबर कार्बन पर ऑक्सीजन ग्रुप प्रेजेंट होता है। डीएनए का थर्ड कंपोनेंट होता है फॉस्फोरिक एसिड, जो शुगर के पाँच नंबर कार्बन पर प्रेजेंट होता है। अब हम बात करते हैं डीएनए में बॉन्ड की। डीएनए में दो न्यूक्लियोटाइड आपस में फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड से जुड़े रहते हैं। एक शुगर का तीन नंबर कार्बन के ओएच ग्रुप और दूसरी शुगर का पाँच नंबर फॉस्फेट का बीच में फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड प्रेजेंट होता है। नाइट्रोजन बेस शुगर के एक नंबर कार्बन से ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड द्वारा जुड़ा रहता है। अब बात करते हैं न्यूक्लियोसाइड की। अगर नाइट्रोजन बेस और शुगर बोलें तो वो न्यूक्लियोसाइड होता है और अगर नाइट्रोजन बेस, शुगर और फॉस्फेट ग्रुप मिलाकर बात करें तो वो न्यूक्लियोटाइड होता है। दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन आपस में हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा जुड़ी रहती है। एडेनिन और गुआनिन, एडेनिन और थाइमिन के बीच में दो हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं और गुआनिन और साइटोसिन के बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। डीएनए की बैकबोन की बात करें तो वो शुगर और फॉस्फेट से मिली बनी होती है जो कि हाइड्रोफिलिक होती है और इंटरनल साइड होता है वो नाइट्रोजन बेस से मिला होता है जो कि हाइड्रोफोबिक होता है। अब बात करते हैं टाइप ऑफ डीएनए की। डीएनए के टाइप बहुत सारे होते हैं, जिसमें मोस्टली जो स्टडी किया जाता है वो बी डीएनए होता है। B DNA right handed double helical structure होती है। इसमें इसके एक हेलिक्स की लेंथ 34 एंगस्ट्रम होती है। एक हेलिक्स में 10 नाइट्रोजन बेस प्रेजेंट होते हैं। दो नाइट्रोजन बेस के बीच की दूरी 3.4 एंगस्ट्रम होती है। हेलिक्स का डायमीटर 20 एंगस्ट्रम होता है। ये सबसे मोस्ट स्टेबल फॉर्म होती है। ये वॉटसन और क्रिक ने दी थी। इसमें स्ट्रैंड एंटी पैरेलल डायरेक्शन में हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा जुड़े रहते हैं। ए डीएनए की बात करें, ये भी राइट हैंडेड होता है, लेकिन ये बी डीएनए से शॉर्टर होता है और ये डिहाइड्रेटेड फॉर्म में पाया जाता है। इसकी डिस्कवर रोजलिन फ्रैंकलिन ने की थी। ये राइट हैंडेड हेलिक्स है। इसका डायामीटर 23 एंगस्ट्रम होता है।
और एक हेलिक्स के लेंथ होती है वो 28 एंगस्ट्रम होती है और एक हेलिक्स के अंदर 11 बेस पेयर प्रेजेंट होते हैं। दो बेस पेयर के बीच की लेंथ 2.6 एंगस्ट्रम होती है। इसमें ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड होता है, इनका कंफर्मेशन एंटी होता है। अब z dna की बात करें, इसकी डिस्कवरी रिच साइंटिस्ट ने की थी। ये लेफ्ट हैंडेड होता है और जिग जैग स्ट्रक्चर होती है। इसकी जो रिपीटिंग यूनिट होती है वो डाई न्यूक्लियोटाइड होती है और ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, लेफ्ट हैंडेड डायरेक्शन में ट्विस्टिंग होती है इसकी। और इसकी जो यूनिट होती है वो डाई न्यूक्लियोटाइड होती है। इसकी जो हेलिक्स होती है इसकी लेंथ होती है 25 एंगस्ट्रम होता है। एक हेलिक्स के अंदर 12 बेस पेयर प्रेजेंट होते हैं। दो बेस पेयर के बीच की डिस्टेंस 3.6 एंगस्ट्रम होती है। इसका जो डायामीटर होता है हेलिक्स का एक का वो 18 एंगस्ट्रम होता है। इसका जो ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड होता है इसका कन्फर्मेशन प्यूरिन का सिन होता है और पिरिमिडिन का एंटी होता है। और यहाँ पर ये इनका कंपैरिजन दिखाया गया है और देखने के लिए आप आगे देखिए PDF को। Thank you.